जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि साल 2021 में फुलेरा दूज कब है, फुलेरा दूज के दिन आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, फुलेरा दूज का शुभ मुहूर्त क्या है, साथ ही साथ हम फुलेरा दूज व्रत की कथा भी बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। आपको बता दें कि फुलेरा दूज फागुन मास के शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि को मनाया जाता है। शास्त्रों के अनुसार पूरे साल में फुलेरा दूज एक ऐसा दिन है जिस दिन विवाह करना सर्वोत्तम माना जाता है। इसे सर्दी के मौसम के बाद विवाह का अंतिम abujh muhurat भी वह शुभ दिन मानते हैं। इस दिन शादियों की धूम रहती है। मान्यता है कि इस दिन विवाह करने से दंपति को भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार फुलेरा दूज का दिन भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी को समर्पित है। यह तिथि होली पर्व के शुभारंभ दिवस के तौर पर जानी जाती है। इस दिन भगवान कृष्ण और राधा जी की पूजा करने का और व्रत करने का विधान है। चलिए जानते हैं फुलेरा दूज के दिन आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं। तो फुलेरा दूज के दिन किसी भी नए कार्य की शुरुआत की जा सकती है। इस दिन गृह प्रवेश, व्यापार का शुभारंभ, नए रिश्तों की शुरुआत, शादी विवाह आदि करना शुभ होता है। इस दिन पति पत्नी के बीच झगड़ा, पिता का अपमान, माता से कटु वचन नहीं कहने चाहिए। चलिए अब जानते हैं साल 2021 में फुलेरा दूज कब है। तो साल 2021 में फुलेरा दूज 15 मार्च को है। द्वितीया तिथि का प्रारंभ 14 मार्च 2021 को शाम पाँच बजकर दस मिनट पे है। वहीं द्वितीया तिथि की समाप्ति 15 मार्च 2021 को शाम छः बजकर पचास मिनट तक होगी। चलिए अब जानते हैं फुलेरा दूज की पूजा की विधि क्या है। तो फुलेरा दूज के दिन विशेष रूप से भगवान श्री कृष्ण और राधा की जी की पूजा की जाती है। इस दिन आपको सूर्योदय से पूर्व उठकर स्नान करना चाहिए और साफ वस्त्र धारण करने चाहिए। इसके बाद एक चौकी पर उस पर गंगाजल छिड़क कर उस पर पीले कपड़े को बिछा दें। पीले रंग का कपड़ा बिछाने के बाद उस चौकी को फूलों से सजाना चाहिए और उस पर राधा कृष्ण की प्रतिमा स्थापित करनी चाहिए। इसके बाद भगवान श्री कृष्ण को गुलाल अर्पित करें और राधा जी को सभी सुहाग की वस्तुएं अर्पित करें। सभी चीज़ें अर्पित करने के बाद भगवान श्री कृष्ण और राधा जी की विधिवत पूजा करें। पूजा के बाद भगवान श्री कृष्ण और राधा जी को मिठाई का भोग लगाएं। इसके बाद भगवान श्री कृष्ण को चढ़ाए गए गुलाल से अपने माथे पर तिलक करें और उसे अपने गालों पर भी लगाएं। यदि आप महिला हैं तो राधा जी के चढ़ाए हुए सुहाग के सामान में से कोई एक भी चीज़ अपने पास रख लें और बाकी सारा सामान जो सुहाग का है वो किसी सुहागिन स्त्री को दान में दे दें।
अब चलिए जानते हैं फुलेरा दूज व्रत की कथा क्या है। तो पौराणिक कथा के अनुसार व्यस्तता के कारण भगवान श्री कृष्ण कई दिनों से राधा जी से मिलने वृंदावन नहीं आ रहे थे। राधा के दुखी होने पर गोपियां भी श्री कृष्ण से रूठ गई थी। राधा के उदास होने के कारण मथुरा के वन सूखने लगे और पुष्प मुरझा गए। वनों की स्थिति के बारे में जब श्री कृष्ण को पता चला तो वह राधा से मिलने वृंदावन पहुँचे। श्री कृष्ण के आने से राधा रानी खुश हो गई और चारों ओर फिर से हरियाली छा गई। कृष्ण ने खिल रहे पुष्प को तोड़ लिया और राधा को छेड़ने के लिए उस पर फेंक दिया। राधा ने भी ऐसा ही श्री कृष्ण के साथ किया। यह देखकर वहां पर मौजूद गोपियां और ग्वालों ने भी एक दूसरे पर फूल बरसाने शुरू कर दिए। कहते हैं कि तभी से हर साल मथुरा में फूलों की होली खेली जाने लगी। तो दोस्तों, ये थी फुलेरा दूज व्रत की पीछे की कथा, पौराणिक कथा। मैंने दिनांक तिथि बताया, शुभ मुहूर्त बताया, इस दिन आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए उसकी जानकारी दी। तो आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।